वैसे तो देवी देवताओं के चमतकार को हर कोई जानता है इसमें भी कुछ अलग-अलग प्रकार की होते हैं आज हम आपको बताते हैं उत्राखंड इस्तित्धारी देवी के चमतकार के बारे में आपको बता दें धारी मा के चमतकार से कौन परचित नहीं है माधारी देवी प्राचीन काल से ही उत्राखंड की रख्षा करती आ रही है कहते हैं उत्राखंड की जितने भी तीरते इस्तल हैं उनकी रख्षा माधारी देवी ही करती है आपको बता दें श्रीनगर से करीब 15 किलो मीटर की दूरी पर कलिया सोड में अलकननदा नदी के किनारे सिद्ध पीछ माधारी देवी का मंदिर इस्थित है इस मंदिर का इत्यास बहुत पुराना है वर्ष 1807 से ही इसके यहां होने का साख्ष मौजूद है हाला कि पुजारियों और स्थानिय लोगों का मानना है कि धारी मा का मंदिर इससे भी पुराना है मंदिर में आपको अनेको घंटियां दिखेंगी घंटियों के बजाने से निकलने वाली धुहनी सुनकर भाक्त गड़ मंत्र मुग्ध होटते हैं माता के जैकारे लगाते हुए मा के दर्शन का लाव राप्त करते हैं बद्रीनाथ जाते समय भाक्त यहां रुक कर माता के दर्शन करना नहीं भूलते श्रीनगर में इस्थित इस धारी देवी मंदिर में माता का केवल सर इस्थापित है मानता है कि मा का शरीर रुद्र प्रियाग जिले के काली मच में इस्थित है पौनाडिक धारणा है एक बार वहंकर बाड में पूरा मंदिर बह गया था लेकिन एक चट्टान से सटी माध्धारी देवी की प्रतिमा धारू नाम के गाउं में बची रहे गई इसके बाद गाउंवालों को माध्धारी देवी की ईश्वरी अवाज सुनाई दी जिसमें मा की प्रतिमा को वहीं इस्थापित करने का आदेश दिया गया था कहते हैं माध्धारी के आशिरवात से हर मनुकामना पूरी होती है और सभी दुख वेसन ताप मिट जाते हैं अगर आपको किसी बात का भैसाता रहा हो तो एक वार माध्धारी के दर्शन कर लीजिए और फिर मा का चमतकार देखिए नेक्स्ट नाइन स्प्रेचल से आकाश की रिपॉर्ट